कल साम को एक गाई का एक्सिडेंट वह था और हमें हमी सुचना मिली हैं हमने तुरंत एबिलेंज को कॉल किया और गाई के पास गई हमने जाकर देखा कि गाई की हालक तो काफी नाजूब थी गाई चारद तरफ से फूल गई थी पेर पर काफी चोट थी हम वेट कर रहे थे कि दो चार लोग हो रहा है कि इस गाई को गाड़ी में गाई अब वोची को को रहा तो कि अब पर पहला के अब नहों दो रहा तो इना इनका घरपास में कर दो अब ऑगाई कर दो अब आतना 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 के कंडिसन अबज़ या कि बुकित तिर यह ना प्रवाइड पूरो तो एक बूर जम आजाते हैं तो हम मिलकर गाई को गाड़ी में आनाइज दालते हैं मां गाता ही नहीं मैं लागें पगन हैट होगा है ला तो अतलपा सोडियों से गणा है कि बैटिकर देखने आँके खोली है आथ हैट योड़ी है गाई बिल्कुल भी हिलूल नहीं रही थी क्योंकि पुरी रात ऐसे ही पड़ी थी तो शरीर अकट सा गया था गाई का फिर हम रवाना होते हैं गाई को लेकर और गवसाला की रसिट भी कटानी पड़ती है जैसे ही कोई गाई बेशते हैं गवसाला में तो लिवा सक्ति नाम से ग्रूप बनावा है हमारे गाउ में उस सक्ति ग्रूप की नाम से रसिट काटी गई है गवसाला के नाम से तीन अजार रुपे गई है और गाई को तुरिंट इलाज के लिए रवाना पड़ती है तो जो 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 इलाज को रहिते हैं